जय हिंद साथियों, आज मैं आपको बताने वाला हूं, बहुत खुशी की बात यह है कि दोस्तों इसमें ऑल इंडिया के बच्चे भर्ती देख सकते हैं। जैसा कि मैंने आपको बताया था, आपकी जो जितनी भी रिलेशन भर्ती, ओपन भर्ती, टीए भर्ती की मैं जानकारी देता रहता हूं। तो दोस्तों आज मैं आपको ओपन भर्ती के बारे में बताने वाला हूं। ये दोस्तों आप जो हमारे स्क्रीन पर चार्ट देख रहे हैं, ये कुमाऊँ रेजिमेंट सेंटर का है रानीखेत में, और इसकी जो सेना भर्ती स्टार्ट होने वाली है अट्ठाईस दिसंबर से। और जो भाई यहाँ पर ओपन भर्ती देखना चाहता है उसकी भी मैं आपको जानकारी दूंगा कि आप इस सेंटर में कैसे भर्ती देख सकते हैं, कैसे पार्टिसिपेट कर सकते हैं और कैसे सेना में शामिल हो सकते हैं। दोस्तों आपसे रिक्वेस्ट है वीडियो को पूरा देखना, इसकी पूरी जानकारी आपको बताने वाला हूं। और हमारे चैनल के साथ जुड़ जाएं, चैनल को सब्सक्राइब करें। हम क्योंकि सेना की पूरी जानकारी अपने चैनल पर देते रहते हैं। UHQ relation army है दोस्तों, सटीक जानकारी आपको मिलेगी, सही जानकारी मिलेगी। आप हमारे चैनल के साथ जुड़ें, चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को ऑल पर सेट करें। दोस्तों जैसा कि ये आप हमारी स्क्रीन पर ये चार्ट देख रहे हैं, ये है कुमाऊँ रेजिमेंट सेंटर का। और दोस्तों इसमें रिलेशन और आपकी यहाँ पर ओपन भर्ती स्टार्ट होने वाली है 28 दिसंबर से, ठीक है। और मैं आपको इसकी पूरी जानकारी बताने वाला हूँ। जैसा कि आप यहाँ पर देखोगे दोस्तों, आपके यहाँ पर डेट ऑफ रैली दी हुई है, कैटेगरी कौन कौन की यानी कि कैटेगरी में भर्ती होने वाली है, और यहाँ पर आपकी डेट में जो डिफरेंट होता है वो भी यहाँ पर बताया हुआ है, और आपकी कौन कौन सी जो कास्ट है वो भी यहाँ पर है। और दोस्तों आपकी जो भर्ती कौन कौन सी स्टेटों से होगी, डिस्ट्रिक्टों से होगी वो भी है। और आपका यहाँ पर यानी कि आप रिलेशन वाले हो या ओपन वाले हो, ठीक है। सबसे पहले मैं यहाँ पर वो बता देता हूँ जो भाई ओपन भर्ती देखने जाएगा, जैसा कि मान लो मेरे गाँव में दो बच्चे हैं, वो भर्ती के लिए जा सकते हैं ओपन की में, तो उनके बारे में सबसे पहले मैं आपको जानकारी दे देता हूँ। अगर आप दोस्तों 28 दिसंबर को जाओगे तो यहाँ पर ट्रेडमैन के पद पर म्यूजिशियन में आपकी ओपन कैटेगरी की भर्ती है, ठीक है। और यहाँ पर अगर आपको मैं दिखा देता हूँ, यहाँ पर दोस्तों यहाँ पर आपकी ट्रेडमैन म्यूजिशियन के पद पर भर्ती है। कोई भी भाई जा सकता है इस भर्ती में, सेना के लिए, सेना में अपना सहयोग दे सकता है। और भर्ती में पार्टिसिपेट करने के लिए आपको म्यूजिशियन बैंड बजाना आना चाहिए, ठीक है। जो आपको पता है म्यूजिशियन की भर्ती है तो म्यूजिशियन बैंड बजाना आना चाहिए। वहाँ पर आपका ट्रायल होगा और ट्रायल पास होने के बाद आपकी रनिंग होगी। आपकी जो एज कट ऑफ यहाँ पर दी हुई है, आपकी एज क्या होनी चाहिए, यानी कि कितनी होनी, कितनी के बीच में होनी चाहिए। एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से दोस्तों एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी एज होनी चाहिए। वो वो आप अपने हिसाब से देख लेना आपकी क्या होगी, ठीक है। और यहाँ पर मैं बात करूँ कि आपकी जो कास्ट की, कास्ट को ऑल इंडिया चलेगी, ऑल क्लास यानी कि आपको किसी भी कास्ट कास्ट से हो, ठीक है। और यहाँ पर ऑल स्टेट है, यानी कि पूरे भारत में से आप कहीं से भी हो भर्ती के लिए आ सकते हो, ठीक है। ये ओपन भर्ती है आपकी, ठीक है। उसके बाद दोस्तों मैं यहाँ पर आपको बता देता हूँ 28 दिसंबर से आपकी जीडी की भी भर्ती स्टार्ट होगी। और एज लिमिट यहाँ पर आपकी दी हुई है, आपकी एज लिमिट क्या होनी चाहिए, इनकी कितने के बीच में होनी चाहिए, एक अक्टूबर उन्नीस सौ से जीडी के लिए बोल रहा हूँ, ठीक है, और एक अप्रैल 2003 के बीच में आपकी एज लिमिट होनी चाहिए। और दोस्तों वो बच्चे जाएंगे इसमें, आपका यहाँ पर मैं दिखा देता हूँ, कुमाऊँ, गढ़वाल और गोरखा, जिनकी यहाँ पर ये कास्ट है, ठीक है दोस्तों, उस दिन ये बच्चे जाएंगे अट्ठाईस दिसंबर को भी। और दोस्तों यहाँ पर उनकी जो डिस्ट्रिक्ट काउंट की गई है, अगर आप यहाँ पर देखोगे पिथौरागढ़ और चंपावाड़ी, यहाँ पर आप देख लेना, ठीक है। और ओनली रिलेशन कैंडिडेट वाले बच्चे ही इसमें जाएंगे जिनके पास रिलेशन है, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपकी ट्रेडमैन की भी भर्ती होने वाली है। आप वीडियो को पूरा देखना, मैं आपको पूरा समझाऊंगा बच्चों, वीडियो को बीच में मत छोड़ के जाना, आपका ही नुकसान होने वाला है। उसके बाद यहाँ पर एक अक्टूबर उन्नीस सौ सत्तानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में उनकी एज काउंट की जाएगी। ऑल इंडिया से और ऑल स्टेट से कोई भी बच्चा इसमें आ सकता है रिलेशन की भर्ती के लिए, जो भाई ट्रेडमैन में जाना चाहता हो, ठीक है। और यहाँ पर जिनके पास ट्रेडमैन में जाएगा उनके पास रिलेशन भी होना चाहिए। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर उनतीस दिसंबर से सोल्जर जनरल ड्यूटी की भर्ती है। यहाँ पर अगर आप देखोगे यहाँ से दोस्तों मैं आपको दिखा देता हूँ। और एज काउंट की दोस्तों बात करें तो यहाँ पर दी हुई है आपकी, और आप कौन सी कुमाऊँ से हो, गढ़वाल से, गढ़वाली हो और गढ़वाल हो, और दोस्तों गोरखा, वही बच्चे इसमें जाएंगे। और यहाँ पर आपकी जो स्टेट काउंट की गई है और ओनली रिलेशन वाले बच्चे ही इसमें जाएंगे, ठीक है। और उसके बाद दोस्तों तीस दिसंबर को फिर से जीडी की भर्ती है। आपकी एज काउंट क्या होने वाली है मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पर दोस्तों एज लिमिट, एज काउंट आपकी यहाँ से की जाएगी एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में। और दोस्तों वही बच्चे इसमें जाएंगे जिन जिन जो यहाँ पर अहीर हैं, राजपूत हैं और नागा हैं, ठीक है। और यहाँ पर अगर आप देखोगे यूपी, यूपी, एमपी, हरियाणा, राजस्थान, दिल्ली, उत्तरांचल, बिहार, झारखंड, छत्तीस, छत्तीसगढ़, ठीक है दोस्तों, वही बच्चे इसमें जाएंगे ओनली रिलेशन वाले, ठीक है। और एक खुशी की बात ये है, और दोस्तों इसमें इकतीस दिसंबर को स्पोर्ट्समैन की भर्ती है, जिनके पास स्पोर्ट्स सर्टिफिकेट है। यहाँ पर एज लिमिट की भी दोस्तों यहाँ पर उनकी इक्कीस साल ही काउंट की यानी इक्कीस साल ही काउंट की जाएगी। यानी कि मैं आपको यहाँ पर दिखा देता हूँ, एक यहाँ पर दोस्तों एक अक्टूबर उन्नीस सौ निन्यानवे से एक अप्रैल दो हज़ार तीन के बीच में यहाँ पर उनकी काउंट की जाएगी, ठीक है। ऑल क्लास ऑल कास्ट से कोई भी भर्ती देख सकता है। तो दोस्तों ये बहुत महत्वपूर्ण जानकारी है सेना भर्ती को लेकर। तो आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना, और जो भाई चैनल पर नया वीडियो पहली बार देख रहा है तो चैनल को सब्सक्राइब करके जाना, आपके लिए पूरी जानकारी लाते रहते हैं सेना भर्ती से रिलेटिव। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम।